Morning children of class 2, I am going to start revision of chapter 6, okay? तो क्या है? हम लोग को chapter है, think food first. तो इस chapter में हम लोग क्या करेंगे? We will learn about the different types of food, अलगला तरह के food, food that help us grow, जो food grow करने में मदद करता है, food that give us energy, जो food energy देता है, food that keep us healthy, some healthy eating habits, habits for healthy eating, तो इन सब के बारे में इस chapter में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, तो draw one food that you had before coming to school, जो हम लोग इसकूल जाने से पहले जो आप नास्ता करते हो सुबह में, वो एक कोई एक picture इसमें draw करना है, उसको color करना, तो उसे आप करिएगा, start, food help us to grow, जो food grow करने में, grow में इसक्या होता है, बढ़ना, तो बढ़ने में हमारी मदद करता है, तो food बढ़ने में मदद करता है, it keeps us strong and healthy, यह strong, मजबूत और healthy बनाता है, food give us energy to work and play, food क्या करता है, energy देता है क्या करने के लिए, काम करने के लिए और खेलने के लिए, we get food from both plants and animals, यह food कहां से आते हैं, plants से मिलते हैं और animals से मिलते हैं, अब kinds of food, there are different kinds of food that help us in different ways, यह अलग-अलग तरह के भोजन, अलग-अलग तरह से हमारी मदद करता है, जैसे foods that help us grow, जो भोजन बढ़ने में, grow करने में मदद करता है, उसके बारे में पढ़ेंगे food such as meat, eggs, pulses, nuts and milk help us to grow, यह सभी जो हैं, हमारी बढ़ने में मदद करता है, grow करने में मदद करता है, तो they make us strong, यह क्या रटता है, strong बनाता है, यह हमें strong बनाता है, मजबूत बनाता है, तिस तरह में आप देख रहा है, foods that help us grow, यह इस तरह का फोजन ग्रो करने में मदद करता है, foods that give us energy, यह food energy देता है, जैसे some foods such as चपाती, ब्रेड, बटर, जैम, राइस, पोटेटो, जैन, सूगर, गीवस इनरजी to work and play, इस तरह का food, जैसे चपाती है, ब्रेड है, बटर है, जैम है, राइस है, पोटेटो, जैन, सूगर है, इस तरह का food क्या करता है, इनरजी देता है, जो काम करने और खेलने में हमारी मदद करता है, foods that keep us healthy, इस तरह का food हमें healthy बनाता है, तो some foods such as fruits and vegetables protect us from diseases, कुछ foods ऐसे होते हैं, जो हमें बीमारीों से दूर रखता है, बचाता है, तो वो है fruits and vegetables, we must eat some of these foods at least once a day, यह हम लोग को इस तरह का food दिन में एक बार कम से कम खाना चाहिए, जो हम लोग को fruits और vegetables दिन में एक बार खाना चाहिए, यह क्या करता है, हमारे बीमारीों से बचाता है, हम लोग कम बीमार परते हैं, आवर बड़ी also needs water, अब हम लोग के बड़ी के लिए water की भी जोरत होती है, यह तो नहीं है कि खाना सिर्फ खाना खाएंगे, वाटर भी पिएंगे, तो हमारी बड़ी को water की जोरत होती है, we should drink plenty of water in a day, हम लोग को दिन में भरपूर, एक दिन में भरपूर पानी पीना चाहिए, जिससे हम लोग जो फूर भोजन करते हैं, उसको क्या करता है water, पचाता है, इसलिए हम लोग को water plenty of water, अधिक मात्रा में पानी पीना चाहिए, और अगले क्लास में हम आप लोग को पढ़ाएंगे, बाई,